बाइबल बताती है कि जब लोगों ने योना नबी से पूछा कि तू कहाँ का है और हमें बता कि यह विपत्ति हम पर कैस, किस कारण से आ पड़ी है, तेरा उद्यम क्या है, तू कहाँ से आता है, तू किस देश और किस जाति का है, तो उसने उनसे स्पष्ट कहा, मैं इब्री हूँ और स्वर्ग का परमेश्वर यहोवा जिसने जल और स्थल दोनों को बनाया है उसी का भय मानता हूँ।
मैं इब्री हूँ और स्वर्ग का परमेश्वर यहोवा जिसने जल स्थल दोनों को बनाया है उसी का भय मानता हूँ।
यह उन दिनों की बात है जब परमेश्वर की ओर से योना नबी को आदेश मिला था कि जाकर नीनवे में प्रचार कर कि मन फिराए वे लोग, क्योंकि नीनवे का अंत निकट है। परंतु योना नबी नहीं चाहते थे कि वे वहाँ जाएँ, क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि नीनवे के लोग बचाए जाएँ।
आइए पहले हम यह समझते हैं कि योना नबी वहाँ क्यों नहीं जाना चाहते थे और वे क्यों नहीं चाहते थे कि नीनवे के लोग बचाए जाएँ। नीनवे जो असुर की राजधानी थी, वहाँ पर एक क्रूर राजा उस समय राज्य कर रहा था और वहाँ के हर एक लोग पैसे की अधिकता के, धन की अधिकता के कारण बहुत दुष्ट, क्रूर और अनैतिक हो गए थे। इसलिए योना नबी नहीं चाहते थे कि वे लोग बचें, क्योंकि उन वे लोग बार-बार इसराइलियों पर हमला भी कर देते थे। इसलिए योना नबी चाहते थे कि उन्हें दंड मिले। परंतु यह विचार योना नबी की थी, अर्थात एक मनुष्य की थी। लेकिन परमेश्वर ऐसा नहीं सोचते। परमेश्वर चाहते थे कि निनवे के लोग बचाए जाएं, इसलिए उन्होंने एक योजना बनाई। उस योजना के तहत योना को यह बुलाहट दी कि वो निनवे को जाए और परमेश्वर के वचन को प्रचार करे, मन फिराव का संदेश दे, ताकि लोग मन फिराए, परमेश्वर को जाने और परमेश्वर के पास आए। इस प्रकार से वहाँ के लोग बचाए जा सके। ये परमेश्वर की मर्जी थी। परमेश्वर कभी नहीं चाहते मनुष्य जो परमेश्वर की सर्वश्रेष्ठ सृष्टि है और जिससे वह बेहद प्रेम करते हैं, वह मिट जाए। परंतु योना नबी सब कुछ जानते हुए भी अपने विचारों को प्रथम स्थान दिया और परमेश्वर की आज्ञा को ना माना और निनेवे ना जाकर तरशीश की ओर जाने वाले जहाज पर चढ़ गए। हाँ प्रियो, बहुत बार ऐसा ही होता है कि हम अपने सोच, अपने विचारों को एकदम सही मानते हैं और परमेश्वर के विरोध में अनाज्ञाकारी हो जाते हैं।
तरशीश जो
स्पेन के दक्षिणी पश्चिमी का एक छोटा सा शहर था, उस ओर योना जाने लगे। परंतु परमेश्वर ने अपनी आज्ञा का पालन करने के लिए उसे बाध्य करने हेतु भूमध्य सागर में एक बहुत बड़ा तूफान भेजा। परमेश्वर अपने कार्यों को करने के लिए अपनी ही सृष्टि का इस्तेमाल किए। इस आंधी और तूफान के कारण योना नबी के साथ-साथ जहाज में जितने लोग सवार थे सबके प्राण की हानि निश्चित थी। हाँ प्रियो, हमारी अनाज्ञाकारिता और परमेश्वर के प्रति वचनबद्धता नहीं होते हैं तो हम, हमारा परिवार और हो सकता है और भी लोग हमारे आसपास हैं, दुख उठाते हैं। इस आंधी और तूफान से बचने के लिए नाविक एवं अन्य व्यक्तियों ने सबके नाम की चिट्ठी निकाली और चिट्ठी में योना का नाम निकला। जब चिट्ठी में योना का नाम निकला, लोग योना से पूछने लगे, तू कौन है और यह आंधी तूफान क्यों आ रहा है? तब योना ने अपने पापों का अंगीकार किया और अपना समर्पण भी दिया और परमेश्वर के नाम के सामर्थ्य को प्रकट किया। उसने कहा कि मैं इब्री हूँ और स्वर्ग का परमेश्वर यहोवा जिसने जल स्थल दोनों को बनाया है उसी का भय मानता हूँ। अब योना नबी के पास कोई घबराहट नहीं थी। अब योना नबी ने वे सभी बातें जो उसके जीवन से होकर गुजरी थी, सब बातों को सबके सामने बताया। जब उसने यह गवाही दी तो लोग डर गए और उससे यह पूछने लगे, अब तू ही बता कि हम क्या करें। योना नबी जानते थे कि उन्होंने परमेश्वर के विरोध में काम किया है, इसलिए उन्होंने अपने लिए दंड को नियुक्त किया और उनसे कहा, मुझे समुद्र में फेंक दो। उन्होंने अपने लिए मृत्यु दंड को निश्चित परंतु हमारा परमेश्वर प्रेमी है।
निश्चित किया।
परमेश्वर ने योना नबी के लिए एक उत्तम योजना के तहत एक बहुत बड़ी मछली को वहाँ ठहराया, जिसने योना नबी को निगल लिया और योना नबी तीन दिन तक उस मछली के पेट में सुरक्षित रहे। यह तीन दिन योना नबी के लिए आत्म आंकलन का दिन था। इन तीन दिनों में योना नबी मछली के पेट के अंदर रहकर परमेश्वर को अपना समर्पण दिया, अपने पापों की क्षमा मांगी। तब परमेश्वर ने उसे क्षमा किया। फिर उस बड़ी मछली ने परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार योना नबी को किनारे में उगल दिया।
अब योना नबी नए निर्णय, नए स्फूर्ति और परमेश्वर के सामर्थ्य से परिपूर्ण होकर निनवे की ओर गए।
और उन्होंने मन फिराव का संदेश निनवे में दिया और निनवे के लोग अपने पापों से मन फिराकर परमेश्वर की ओर लौटे। इस प्रकार से निनवे बचाया गया।
योना नबी का जीवन हम सब के लिए एक प्रेरणा स्रोत है। जो भी जिम्मेदारियां हमें मिली हैं, हम उन जिम्मेदारियों के साथ आगे बढ़ते रहें। परमेश्वर की एक महत्वपूर्ण इच्छा यह है कि उसकी कोई भी प्रजा नष्ट न हो, सब कोई बचाया जाए। हर एक जन अपने जीवन को परमेश्वर के हाथों में सौंपे और परमेश्वर के लिए अपने जीवन को बिताए। प्रभु के बड़े नाम की स्तुति हो।